वैसे तो शुक्रवार का दिन गुजरने के साथ वीकेंड की शुरुआत हो जाती है, पर पानीपत की इंडस्ट्री के लिए ये दिन बेहद डराने वाला है, क्योंकि अगले दिन शनिवार 1 अक्टूबर से कोयला आधारित इंडस्ट्री और डीजल जनरेटर्स बंद करने के आदेश आ गए हैं। अब कोई छूट ना होने का हवाला देते हुए एनजीटी ने नियम की उल्लंघना पर 1 करोड़ रुपए का जुर्माना और 5 साल की सजा की चेतावनी दी है। ऐसे में पानीपत के उद्यमी प्रदेश सरकार को उस वायदे और कोशिश की याद दिला रहे हैं जिसमें उद्यमियों की मांग पर पानीपत को एनसीआर से बाहर कराने का सरकारी प्रस्ताव दिल्ली एनसीआर बोर्ड को भेजा गया था।
जाती तो है ही है। वो हमने ये प्रयास किया था कि एनसीआर से बाहर हो जाए पानीपत, तो हरियाणा सरकार ने तो प्र, प्र, प्रपोजल प्रस्ताव बना के भेजा, लेकिन उसकी अभी तक मीटिंग ही नहीं हुई। तो इसका मतलब ये है कि एनजीटी नहीं चाहती या कोई भी नहीं चाहता कि भी एनसीआर से बाहर हो। होना होता तो मीटिंग होती, लेकिन हम हमारा तो अभी भी अनुरोध है कि जल्द से जल्द इसकी मीटिंग करें, हमारे पानीपत को एनसीआर से बाहर करें, क्योंकि सारी इंडस्ट्री टेक्सटाइल इंडस्ट्री है यहाँ पे, टेक्सटाइल इंडस्ट्री बगैर डाई के चल ही नहीं सकती।
उद्यमी एसोसिएशन एनजीटी के ताजा आदेश को पानीपत की इंडस्ट्री को ठप करने का आदेश बता रही है, क्योंकि यहां ज्यादातर इंडस्ट्री छोटी है और एक दूसरे पर निर्भर है, इसलिए उन्हें संभलने का मौका दिया जाए। ऐसे तो इंडस्ट्री खत्म हो जाएगी।
मतलब पूरा पानीपत का व्यापार ठप होने जा रहा है कल से। तो इसमें जो संभव हो वो सरकार को रियायत देनी चाहिए ताकि इंडस्ट्री सरवाइव कर कर सके। कुछ तो पहले ही मंदी की मार झेल रही है इंडस्ट्री, लेकिन अगर कल कल से ये पूरी तरह लागू हो गया, जो लागू होने जा रहा है, तो इंडस्ट्री पे बहुत बड़ा सेटबैक आने वाला है। तो मेरी आपके माध्यम से ये गुजारिश है हरियाणा सरकार से भी कि वो इनिशिएटिव ले।
हालांकि कुछ उद्यमी पर्यावरण सुधार के लिए इस कड़वे घूंट को जरूरी भी बता रहे हैं।
जैसा कि आपने और हमने सबने देखा, कोरोना के टाइम में हर आदमी अपने बैग में पैसे लेके भर के खड़ा था, लेकिन उसको सही टाइम पे ट्रीटमेंट ना मिलने की वजह से हर किसी को एक अपने फैमिली मेम्बर को हो सकता है खोना भी पड़ा हो और बहुत दुख झेले हैं सबने। तो उन चीज़ों को देखते हुए पैसा ही इम्पोर्टेंट नहीं है, बल्कि जान ज़्यादा कीमती है। पैसा तो आदमी कभी भी कमा सकता है, आदमी ज़िंदा रहेगा तो पैसा कमा ही लेगा।
यानी पानीपत में त्योहारों की खुशियों में 1 अक्टूबर का दिन रंग में भंग डाल गया। अभी भी पानीपत के हजारों उद्यमी किसी राहत की उम्मीद में हैं, क्योंकि उम्मीदों से ही जिंदगी आगे बढ़ती है। Total news Panipat bureau.